नमस्कार। बहुत से जनों की भगवान से शिकायत रहती है कि आखिर हम जैसा चाहते वैसा क्यों नहीं होता है। बहुत से लोग भगवान से कहते हैं कि भगवान तो सर्वशक्तिमान है, तो हमें जैसा चाहिए वैसा दे दे, हमें क्यों ऐसे ही दौड़ाता है, ऐसे ही क्यों कार्य करवाता है। भगवान के सब कुछ हाथ में है तो हमें गाड़ी दे दे, हमें बंगला दे दे, हमें स्टेटस दे दे और हमें बहुत सारा पैसा दे दे। आखिर हम चाहते हैं वैसा क्यों नहीं होता है। बहुत से लोग बहुत कुछ चाहते हैं लेकिन वैसा नहीं होता है और भगवान से शिकायत भी रहती है कि यार भगवान तो सर्वशक्तिमान है, सर्वज्ञ है, आखिर वो हमें इतना तड़पाते क्यों हैं, आखिर वो हमें इतनी मेहनत क्यों करवाते हैं, हमें सब कुछ क्यों नहीं दे देते हैं। क्योंकि भगवान सब कुछ तो भगवान के हाथ में होता है, भगवान क्यों नहीं देते। एक बात ध्यान रखना, जब कई वर्षों पहले भगवान खुद इस धरती पर अवतरित अवतरित हुए तो क्या हुआ? तो भगवान ने खुद ने सब कुछ अपने लिए कर लिया, भगवान ने कुछ नहीं किया। भगवान श्री कृष्ण की लीला देखी होगी, भगवान श्री राम की लीला देखी होगी आपने। क्या भगवान को सब कुछ ऐसे ही मिल गया होगा? भगवान ने कष्ट नहीं सहे, भगवान ने मेहनत नहीं की, सब कुछ किया। लेकिन आप ऐसा क्यों सोचते हो कि भगवान हमें सब कुछ दे दे ऐसे ही, हम जो चाहे वैसा करते। एक किसान और भगवान की छोटी सी कहानी है, देखिए आप। किसान भगवान से बहुत नाराज रहता है, भगवान से कहता है कि भगवान आज सब कुछ आपके हाथ में है, मैं फसल बोता हूँ, लेकिन कभी धूप पड़ जाती है, तेज धूप पड़ जाती है, कभी अकाल पड़ जाता है, कभी ओले पड़ जाते हैं, कभी तेज बारिश हो जाती है और मेरी फसल थोड़ी बहुत खराब हो जाती है। किसान भगवान से कहता है कि प्रभु सब कुछ आपके हाथ में है तो सब कुछ बराबर मात्रा में मेरी फसल को क्यों नहीं देते हो? भगवान कहते हैं कि तेरी फसल को सब कुछ बराबर मात्रा में चाहिए। किसान कहता है कि जी प्रभु मेरी फसल को सब कुछ बराबर मात्रा में चाहिए। तो भगवान कहते हैं कि ठीक है, ये सीजन मैं तेरे को देता हूँ, तू जैसा कहेगा वैसा होगा। किसान फसल बोता है, फसल थोड़ी बड़ी होती है। किसान कहता है कि नॉर्मल धूप हो, नॉर्मल धूप हो जाती है। किसान कहता है थोड़ी बारिश हो, बारिश हो जाती है। किसान कहता है कि अच्छा वातावरण हो, अच्छा वातावरण हो जाता है। किसान कहता है कि फसल पर कोई खरपतवार न खरपतवार न लगे, वो भी नहीं होता है। फिर धीरे धीरे उसकी फसल बड़ी होती है, वो बड़ा बहुत बड़ा खुश होता है और भगवान को मन ही मन कहता है यार क्या है भगवान है, सब कुछ इतना अच्छा तो होता है, मेरी फसल को ऐसे ही कष्ट देते हैं भगवान, आज देखो मेरी फसल कितनी अच्छी अच्छी लहरा रही है। जब किसान फसल काटने के लिए वहां जाता है और जब उस बाली के अंदर उस गेहूं को देखते हैं किसान, तो वो गेहूं बिल्कुल खोखला होता है।
जब किसान उस गेहूं को खोखला देखता है तो वो ये देखता है कि यार ये क्या हो गया, मैंने तो सब कुछ इसको टाइम पे दिया और हर चीज़ सब व्यवस्थित हुई, तो फिर ये कैसे? किसान वापस भगवान से पूछता है, हे प्रभु, आखिर इस फसल को हुआ क्या, मैंने तो सब कुछ टाइम पर दिया। भगवान कहते हैं कि क्या तुमने फसल को संघर्ष करने दिया? क्या फसल को अपने इन दुनिया से, वातावरण से भिड़ने दिया? नहीं, तुमने तो इस हर चीज इस फसल को इजीली दे दी। जब फसल संघर्ष नहीं करेगी तो वह कैसे अच्छी होगी? फिर किसान के दिमाग में आई कि नहीं, हर चीज को जीवन में संघर्ष करना पड़ता है और तभी संघर्ष से कुछ निकल के सामने आता है। इसलिए जीवन में ध्यान रखना कि हर कुछ भगवान आपको ऐसे ही नहीं देते, आपको जीवन में तपना होगा, आपको इस दुनिया से लड़ना होगा, तभी आप निकल के सामने आओगे और तभी आपको कुछ अच्छा मिल पाएगा। इसलिए अगर आपकी भी भगवान से शिकायत हो कि हमें भी सब कुछ ऐसे ही देते, तो भगवान सब कुछ ऐसे ही नहीं देते। भगवान ने उदाहरण पेश किया है दुनिया के सामने, रामायण में, महाभारत में, और आप श्री कृष्ण की लीला देख लो, सब में भगवान इस धरती पर अवतरित हुए, लेकिन भगवान स्वयं भगवान को भी सब कुछ ऐसे ही नहीं मिला। भगवान को भी मेहनत करनी पड़ी, भगवान को भी दुख झेलने पड़े, भगवान को भी सुख मिले और भगवान को भी हर तरह से मुश्किलों का सामना करना पड़ा। तो यही आपको करना पड़ेगा और इस दुनिया में आपको संघर्ष करके आगे बढ़ना होगा।